हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel high education zone में। मैं हूं राज। दोस्तों, जैसे कि दोस्तों haryana gk से रिलेटेड हमारी शानदार बेहतरीन सीरीज चल रही थी और इसके अंदर लगभग हमने 85 पार्ट के अंदर 4000 प्लस क्वेश्चन भी दोस्तों अपडेट कर दिए हैं। वो सारे के सारे आपने पार्ट नहीं देखे हैं तो जरूर देख लें। जैसे कि दोस्तों HSSC के बहुत सारे एग्जाम आ चुके हैं और क्वेश्चन पूछने का लेवल आपको पता चल गया है कि हार्ड लेवल के क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो उसी के हिसाब से दोस्तों हम ये सीरीज चला रहे हैं और बहुत सारे दोस्तों हमारी वीडियो में से क्वेश्चन पूछे भी गए हैं। आज दोस्तों हम एक करंट अफेयर का टॉपिक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो इस पर थोड़ा सा विस्तार से हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो बिना टाइम बर्बाद किए शुरू करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। तो वीडियो को दोस्तों एक लाइक जरूर कर दें। पहला क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा में कहां पर सिख गुरुओं का भव्य संग्रहालय बनाया जाएगा जो पूरे हरियाणा प्रदेश का पहला संग्रहालय होगा? सिख गुरुओं का दोस्तों हरियाणा के अंदर ये संग्रहालय बनाया जाएगा जो पूरे हरियाणा प्रदेश की हम बात करें तो पहला संग्रहालय ये होगा। तो ये दोस्तों कुरुक्षेत्र जिले के अंदर बनाया जा रहा है। कहां पर? कुरुक्षेत्र जिले के अंदर। दोस्तों इसके हम विस्तार से चर्चा हम करें तो गीता स्थली होने के साथ कुरुक्षेत्र को एक और गौरव भी हासिल है। यहाँ सिखों के दस में से आठ गुरु आए और उन्होंने पातशाही से यहाँ गुरुद्वारे बनाए। ठीक है, अब इन गुरुओं की कुरुक्षेत्र भ्रमण की स्मृतियों को सहेजने के संग्रहालय बनाया जा रहा है। धर्मनगरी में पांच और जिले में अठारह ऐतिहासिक गुरुद्वारे हैं। हरियाणा के अंदर ऐतिहासिक गुरुद्वारे पूछे जा सकते हैं कितने हैं, अठारह गुरुद्वारे हैं। अगर धर्मनगरी कुरुक्षेत्र की बात करें कि इसमें कि, कितने गुरुद्वारे हैं तो पांच गुरुद्वारे वहां पर बने हुए हैं। इस पवित्र भूमि के महत्ता को देखते हुए राज्य सरकार ने सिख गुरुओं का संग्रहालय बनाने का निर्णय लिया है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने संग्रहालय बनाने की बाकायदा घोषणा भी की है। तो दोस्तों एकमात्र सिख जो संग्रहालय जो बनाया जा रहा है वो कुरुक्षेत्र जिले के अंदर बनाया जा रहा है। हरियाणा के अंदर ऐतिहासिक गुरुद्वारे कितने हैं? अठारह है। और अकेली कुरुक्षेत्र की दोस्तों हम बात करें तो वहां पर पांच गुरुद्वारे ऐतिहासिक माने जाते हैं। आज का दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अटल भूजल योजना किससे संबंधित है? अटल भूजल योजना की दोस्तों हम बात करें तो ये दोस्तों उपरोक्त सभी रहेगा। जल सुधार से ये संबंधित है, सिंचाई प्रणाली से ये संबंधित है और कृषि को बढ़ावा देने के क्षेत्र में भी अटल भूजल योजना जो है इससे भी संबंधित है। राज्य सरकार ने अटल पाइपलाइन स्कीम के तहत सात सौ पच्चीस करोड़ की लागत से निरंतर घटते भूस्थल वाले तेरह जिलों, जिले पूछे जा सकते हैं कितने जिलों में, ब्लॉक पूछे जा सकते हैं कितने ब्लॉकों में, तो छत्तीस ब्लॉकों की बारह पॉइंट पचपन जो है लाख हेक्टेयर की भूमि को कवर करने का निर्णय लिया है। भूमिगत पाइपलाइन स्कीम के तहत किसानों को दस हजार रुपये प्रति एकड़ अधिकतम साठ हजार रुपये प्रति एकड़ किसान अनुदान देने का जो है फैसला भी लिया है। इस योजना से उन्नीस सौ सत्तावन किसानों को आठ पॉइंट थ्री फोर जो है करोड़ की राशि दी गई है। दोस्तों कितने किसान पूछे जा सकते हैं, करोड़ पूछे जा सकते हैं, कितने करोड़ रुपए की राशि दी गई है अधिकतम, और ये भी पूछा जा सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात करें तो हम जिले पूछे जा सकते हैं इस क्वेश्चन के, कितने जिलों और कितने ब्लॉकों में जो है इस भूमि हेक्टेयर को जो कवर करने का निर्णय जो है लिया गया है। तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो ऑप्शन हमारा डी रहेगा, अटल भूजल योजना जो है इन सभी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा में उद्योग पर्यटक व अस्पताल में बढ़ावा देने में सहयोग कर रहा है। उद्योगों में, पर्यटक में और अस्पताल में बढ़ावा देने के लिए कौन सहयोग कर रहा है? राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन ए रहेगा हमारा उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान की राजधानी एग्जाम में पूछी जा सकती है तो ताशकंद दोस्तों, उज्बेकिस्तान की राजधानी है ताशकंद, ठीक है। और कजाकिस्तान की राजधानी दोस्तों आपको पता है तो कमेंट बॉक्स के अंदर रिप्लाई करें। हरियाणा में उद्योग, पर्यटन व अस्पताल में बढ़ावा देने का सहयोग जो कर रहा है वो उज्बेकिस्तान कर रहा है। इसके बारे में थोड़ी विस्तार से देखें तो उज्बेकिस्तान ने हरियाणा में फार्मास्यूटिकल उद्योग, अस्पताल, पर्यटन और चिकित्सा पर्यटन क्षेत्र में सहयोग करने का प्रस्ताव जो है वो रखा है। तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ए, उज्बेकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के पहले डिजिटल मंच के स्तुति गान। ये स्तुति गान दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा फेमस है। haryana police के एग्जाम में पक्का क्वेश्चन देखने को मिलेगा। हम बदल देंगे सारा जमाना का लोक निर्माण किसने किया? तो इसका लोक निर्माण दोस्तों हमारे हरियाणा राज्य के सीएम श्री मनोहर लाल खट्टर के द्वारा किया गया, ठीक है। तो इसके अंदर दोस्तों हम थोड़ा विस्तार से पढ़ें तो इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा, ऐसे काल में नागरिकों को डिजिटल माध्यम से मनोरंजन व कला के साथ जोड़कर रखना एक अच्छा प्रयास है। दोस्तों ये डिजिटल मंच किससे संबंधित है? तो दोस्तों ये संबंधित है हमारा मनोरंजन से, ठीक है। तो एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे भी उठाया जा सकता है कि ये जो डिजिटल मंच है स्तुति गान हम बदल देंगे सारा जमाना किससे संबंधित है? तो ये दोस्तों मनोरंजन व कला से संबंधित है। तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन रहेगा हमारा option B, Shri Manohar Lal Khattar. Next question है हमारा, हरियाणा प्रदेश में कितने ऐतिहासिक गुरुद्वारे हैं? तो ये क्वेश्चन अभी जस्ट ही हमने कवर किया था, कितने हैं? 18। और दोस्तों कुरुक्षेत्र में कितने ऐतिहासिक गुरुद्वारे बने हुए हैं? तो 5 गुरुद्वारे कुरुक्षेत्र अकेले के अंदर जो है वो बने हुए हैं। आज का दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जिले की सड़क को मॉडल रोड स्ट्रेच के रूप में विकसित किया जा रहा है? किस जिले की रोड को आ, मॉडल रोड स्ट्रेच के रूप में विकसित किया जा रहा है? राइट ऑप्शन दोस्तों बी रहेगा फतेहाबाद जिले की। फतेहाबाद जिले की दोस्तों ये सड़क चुनी गई है और इसको मॉडल रोड स्ट्रेच के रूप में जो है विकसित किया जा रहा है। इसके बारे में थोड़ा सा हम देखें दोस्तों तो शहर के एसबीआई रोड को मॉडल रोड स्ट्रेच रूप के रूप में जो है बनाया जा रहा है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रदेश के हर जिले में 5 किलोमीटर, ये दोस्तों 5 किलोमीटर पूछा जा सकता है कि हर जिले में कितने किलोमीटर की सड़कें मॉडल स्ट्रेच रोड के रूप में विकसित की जा रही है। तो 5 किलोमीटर के दायरे की जो सड़क है वो दोस्तों मॉडल स्ट्रेच रूप के में जो है विकसित की जा रही है। यह रोड दोस्तों सुरक्षा नियमों के अनुसार बनेगा। इसके अलावा इस रोड पर डस्टबिन रखे जाएंगे, अत्याधुनिक लाइटें होंगी, सड़क के किनारे हरियाली के लिए पौधे लगाए जाएंगे और इसके अलावा साथ लगते पार्कों को भी सुंदर बनाया जाए। इस सड़क के जो आस आसपास पार्क होंगे उनको भी जो है बहुत सुंदर तरीके से बनाया जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा सरकार द्वारा मार्च दो हज़ार इक्कीस में वायु प्रदूषण से निपटने का इंतजाम कर रही है। वायु प्रदूषण से निपटने के लिए दोस्तों इलेक्ट्रिक बसों का जो है हरियाणा सरकार निर्माण कर रही है। कितनी इलेक्ट्रिकल बसें बनाई गई, बनाई जाएंगी और कितनी दोस्तों लागू की जाएगी, इसके अंदर ये भी डिटेल से हमें कवर करना जरूरी है। इसके साथ ही पर्यावरण प्रदूषण से निपटने के लिए एक सौ चौबीस इलेक्ट्रिक बसें चलेंगी। कितनी दोस्तों? एक सौ चौबीस। ये आंकड़ा पूछा जा सकता है। हरियाणा रोड रोडवेज बेड़े में भी बसों की संख्या कितनी होगी है? पाँच हजार से अधिक होंगे। मतलब दोस्तों ये बसें भी, इनकी संख्या भी क्या होगी, इसके साथ ही बढ़ाई जाएगी। लेकिन इलेक्ट्रिक बसों की संख्या कितनी होगी? One two four. Next question है हमारा, हरियाणा का पहला ई चार्जिंग स्टेशन कहां शुरू किया गया? राइट ऑप्शन की बात करें तो डी रहेगा हमारा पंचकूला जिले के अंदर। हरियाणा का पहला ई चार्जिंग स्टेशन जो है वो पंचकूला जिले से शुरू किया गया था। दोस्तों आपको करंट अफेयर कैसे पढ़ना है मैं बता देता हूं। कोई भी आप बुक्स ले रखी है तो उसके अंदर जो भी एक लाइन में जो आंसर दिया हुआ है उसको दोस्तों गूगल के ऊपर सर्च करके उसके सारा डाटा नोट करें, उसका जितना भी आसपास का जुड़ा हुआ है वो सारा नोट करें, क्योंकि जो बुक्स के अंदर क्वेश्चन दिए हुए हैं वो नहीं पूछे जा रहे, उससे रिलेटेड और क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इसीलिए हमें सारा का सारा आंकड़ा जो है वो कवर करने की एक टाइप से सख्त जरूरत है। हरियाणा का पहला ई चार्जिंग कहाँ से शुरू किया गया है? राइट ऑप्शन की दोस्तों हम बात करें तो ऑप्शन रहेगा डी, पंचकूला से। दोस्तों ये पंचकूला से ई चार्जिंग स्टेशन शुरू किया गया है। इसके बारे में थोड़ी डिटेल हम देखें तो हरियाणा में अपनी तरह का पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन चार जनवरी को पंचकूला में शुरू किया गया। प्रवक्ता ने बताया कि पंचकूला में शुरू होने वाला यह पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन हरियाणा व ट्राई सिटी का पहला स्टेशन होगा। ट्राई सिटी के नाम से भी दोस्तों इसको जाना जाता है और हरियाणा का भी दोस्तों ये पहला होगा, ट्राई सिटी का भी पहला होगा और हरियाणा का भी पहला स्टेशन होगा, जहां छोटी से लेकर बड़ी तक की इलेक्ट्रिक गाड़ी चार्जिंग की जा सकी। उन्होंने बताया कि राज्य में इलेक्ट्रिक व्हीकल के चार्जिंग हेतु आधारभूत संरचना करने के लिए नव एवं नवीनीकरणीय ऊर्जा विभाग को स्टेट नोडल एजेंसी के रूप में भी नामित किया गया है। तो ये दोस्तों ई चार्जिंग वाला कहाँ से शुरू किया गया है? ये शुरू किया गया है हमारा पंचकूला जिले से। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों रहेगा हमारा बहुत शानदार और बहुत इंपॉर्टेंट, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना किससे संबंधित है? वन डिस्ट्रिक्ट और वन प्रोडक्ट योजना। राइट ऑप्शन की बात करें तो डी रहेगा उद्योगों से। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना दोस्तों किससे संबंधित है? उद्योगों से। ये दोस्त, दोस्तों जो लघु उद्योग है, छोटे छोटे उद्योग है, उनको विकसित करने के लिए ये योजना शुरू की गई है। प्रदेश के एक सौ सैंतीस ब्लॉकों में वन ब्लॉक वन प्रोडक्ट योजना बनाई जा रही है। कितने ब्लॉक में? ब्लॉक दोस्तों पूछे जा सकते हैं, जिसमें common service, services, lab testing, packaging और दोस्तों हमारी ट्रांसफॉर्मेशन और दोस्तों अकाउंटेंसी की सुविधाएं उसी क्लस्टर में मिलेगी। ये सभी प्रकार की सुविधाएं दोस्तों इसी के अंतर्गत मिलेगी। आज आधुनिक उत्पादों के कारण हाथ के कौशल, जो दोस्तों हस्तशिल्प होते हैं जिन्हें हैंडीक्राफ्ट भी बोला जाता है, से तैयार किए गए रचनात्मक उत्पाद जैसे छाबड़े हैं, कांटन चंदन है, मालाएं हैं, ये दोस्तों क्या हो रही है? लुप्त हो रही है, ठीक है।
तो इन पुराने उत्पादों को बनाने वाले हस्तशिल्पकार आज गाँव में भी रहते हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार one one block one product योजना के तहत ऐसे हस्तशिल्प उद्योगों का पूरा बढ़ावा देगी। यानी दोस्तों जो जो हस्तशिल्पकार है, जो घर बैठे हैं और अपनी हाथ की कला को जानते हैं, उनके लिए दोस्तों ये योजना हरियाणा सरकार लेके आ रही है। हरियाणा के छोटे ग्रामीण क्षेत्रों में जो छोटे उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए प्रदेश सरकार वन ब्लॉक वन प्रोडक्ट योजना तैयार कर रही है। इसके तहत प्रत्येक ब्लॉक में हस्तशिल्प और प्रारंभिक प्रारंभिक दोस्तों कलाओं पर आधारित उद्योग स्थापित किए जाएँगे। उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने बताया कि सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग के तहत पिछले एक साल में हरियाणा की वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना देश भर में मॉडल बनी है। तो दोस्तों ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बना क्वेश्चन बनता है, इसलिए हमें इसको डिटेल से कवर करने की एक टाइप से सख्त जरूरत थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा में दूध बढ़ाने के उत्पादन के लिए ऐप लॉन्च की है। कौन सी ऐप जो है दूध बढ़ाने के उत्पादन के लिए जो है लॉन्च की गई है? राइट ऑप्शन सी रहेगा, हर पशु का ध्यान। ये दोस्तों हरियाणा के अंदर ऐप लॉन्च की गई है। ये ऐप किससे संबंधित है? तो दूध उत्पादन बढ़ाने के उद्देश्य से। तो दोस्तों उल्टा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल से हम देखें तो चंडीगढ़ में पशुपालन एवं डेयरी मंत्री ओम प्रकाश धनखड़ ने शुक्रवार हर पशु का ध्यान मोबाइल ऐप को लॉन्च किया। प्रदेश में दूध उत्पादकता बढ़ाने और पशुओं की नस्ल सुधार के विजन को आगे बढ़ाते हुए जो है विभाग में इसकी पहल की गई है। मंत्री ओम प्रकाश धनखड़ ने कहा कि पशुओं की नस्ल सुधार के लिए उन, उनका पंजीकरण व प्रमाणीकरण करने वाला हरियाणा प्रदेश का पहला राज्य है। हरियाणा देश का क्या है? पहला राज्य। किसमें? पंजीकरण और प्रमाणीकरण करने में, पशुओं की नस्ल सुधार में। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों अच्छी नस्ल के सांड भैंसे उपलब्ध हों इस ओर ध्यान दिया जा रहा है। साथ ही दूध को बढ़ाने के लिए चार मुख्य बिंदुओं पर फोकस किया जाएगा, जिनमें जेनेटिक, अच्छा पशु चारा, पशु घरों का नियंत्रण वातावरण, नियंत्रित वातावरण और टेक्नोलॉजी शामिल। ये चार दोस्तों जेनेटिक जो है चीजें हैं जो है इसके अंदर शामिल की गई है। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। राज्य में कितने आंगनवाड़ी के अंदर हाईटेक बनाए जा रहे हैं? तो राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन बी हमारा रहेगा, चार सौ इक्यानवे जो के अंदर है आंगनबाड़ी के वो दोस्तों हाईटेक बनाए जा रहे हैं। हरियाणा में लगभग 50 करोड़ रुपए से चार सौ इक्यानवे के अंदर हरियाणा के जो है वो हाईटेक बनाए जा रहे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वर्तमान हरियाणा में कितने एकड़ की जमीन से कम वाले भी ट्यूबवेल कनेक्शन ले सकते हैं? ट्यूबवेल कनेक्शन की दोस्तों हम बात करें तो ऑप्शन ए हमारा राइट रहेगा। दो एकड़ से कम जमीन वाले जो किसान हैं वो भी दोस्तों ट्यूबवेल का कनेक्शन अब ले सकते हैं। हरियाणा में अब दो एकड़ से कम वाले किसान भी ट्यूबवेल कनेक्शन ले सकेंगे। इससे राज्य के छोटे किसानों को बहुत बड़ी राहत मिलेगी। इसका सबसे ज्यादा फायदा सब्जी व फलों की पैदावार करने वाले किसानों को होगा। हरियाणा सरकार का मेन उद्देश्य दोस्तों यही है कि सब्जी और जो फलों का पैदावार करते हैं उनको ज्यादा से ज्यादा लाभ हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किन दो जिलों में हर, किन दो जिलों में हर घर हर जल, हर घर हर जल जो योजना जो है वो का खिताब जीता है। इसका खिताब किस, किन दो जिलों ने जीता है? राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन बी रहेगा, पंचकूला और अंबाला ने, ठीक है, हर घर जल जो है जिला योजना के तहत खिताब जीता है। इसके बारे में थोड़ा डिटेल से हम देखें तो देश के हर गाँव में घर के अंदर नल पहुँचाने की सरकार की योजना हर घर हर घर नल स्कीम के तहत अब तक के छः करोड़ से ज़्यादा घरों में सरकारी नल लग चुका है। कितने करोड़ से ज़्यादा? छः करोड़ से ज़्यादा। केंद्र सरकार ने इस योजना की शुरुआत गाँव में पानी की किल्लत को देखते हुए की और भारत में अभी भी कई गाँव ऐसे हैं। हरियाणा की बात करें तो हरियाणा भी और भारत की बात करें तो भारत में भी कई ऐसे गाँव हैं जहाँ लोगों को पानी भरने के लिए कुएँ या दूसरों घरों में या सरकारी नल पर जाना पड़ता है। इसलिए दोस्तों किल्लत, पानी की किल्लत को देखते हुए ये योजना शुरू की गई है, हर घर जल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा में कहाँ अर्ध शुष्क बागवानी के अंदर, ये दोस्तों बागवानी के अंदर की हम बात करें तो अभी हाल ही के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। जितने भी दोस्तों जो विदेशी लोग अब हरियाणा में आकर किसी चीज़ का उद्घाटन करते हैं या उनको इन्वाइट किया जाता है, या दोस्तों कोई आ, किसी भी राज्य का राज्यपाल है, मुख्यमंत्री है, वो हरियाणा के अंदर यहाँ आकर किसी उद्घाटन के अंदर या किसी योजना के अंदर शामिल होता है तो वो क्वेश्चन सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। तो वो सारे के सारे आप क्वेश्चन जरूर कवर करें। अर्ध शुष्क बागवानी उत्कृष्टता के अंदर बनाया जा रहा है तो दोस्तों ये भिवानी के अंदर बनाया जा रहा है। राइट ऑप्शन क्या रहेगा हमारा? भिवानी। इजराइल के भारत में राजदूत कौन है? इजराइल के भारत में राजदूत डॉक्टर रोन मलका ने कृषि मंत्री जेपी दलाल की मौजूदगी में बुधवार को गिनगांव, ये दोस्तों गिनगांव नामक गाँव है, गिगनाऊ सॉरी गिगनाऊ नामक गाँव में आठ करोड़ आठ सौ करोड़ की रुपए की लागत से बनने वाले उत्कृष्टता बागवानी केंद्र का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भूमि पूजन करते हुए शिलान्यास किया। इस मौके पर डॉक्टर रोन ने कहा कि भारत और इजराइल दोनों देश मिलकर भारत के मेहनत कश मेहनत कश किसानों की समृद्धि और खुशहाली के लिए बड़े पैमाने पर कार्य करेंगे। दोनों देशों का यह प्रवास प्रयास पूरी दुनिया के लिए प्रेरणा का स्रोत साबित होगा। इजराइल और भारत दोनों देश मिलकर उन्नत कृषि संसाधनों तथा कृषि अनुसंधान एवं प्रशिक्षण में कार्य करेंगे। बागवानी के क्षेत्र में हरियाणा प्रदेश भारत का सेंटर ऑफ एक्सीलेंस एक्सीलेंस दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, ये एग्जाम में क्वेश्चन दोस्तों पूछा जी जा चुका है। हरियाणा के गिगनाऊ में बनने वाला यह केंद्र उनके कार्यकाल का पहला केंद्र है और पूरे देश में हर क्षेत्र में यह यूनिक होगा, इसलिए दोस्तों ये इंपॉर्टेंट भी है। शिलान्यास समारोह में भूमि पूजन करने के बाद प्रदेश के कृषि व पशुपालन मंत्री जेपी दलाल ने कहा कि गिगनाऊ गाँव की 50 एकड़ भूमि में, कितनी एकड़ भूमि में दोस्तों ये बनाया जाएगा? 50 एकड़ की। कितने लागत में? 8 करोड़ 25 लाख रुपए की लागत से इंडो इजराइल तकनीक पर, किस तकनीक पर, तकनीक भी दोस्तों पूछी जा सकती है, इंडो इजराइल तकनीक पर आधारित है, अर्ध शुष्क बागवानी के अंदर बनेगा। इसका निर्माण छह का छह माह में पूरा करवा दिया जाएगा। तो ये दोस्तों शानदार क्वेश्चन था हमारा करंट अफेयर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा के किस जिले में प्रथम डिजिटल आंगनबाड़ी के अंदर बनाया गया है? कहाँ पर किस जिले में नहीं, किस गांव में दोस्तों यहाँ पे हम बात करेंगे, किस गांव में प्रथम डिजिटल आंगनवाड़ी केंद्र बनाया गया है। राइट ऑप्शन दोस्तों ए रहेगा हमारा हथवाला। हथवाला हरियाणा के हथवाला में प्रथम डिजिटल आंगनवाड़ी केंद्र बनाया गया है। इसके बारे में थोड़ी डिटेल हम देखें तो हथवाला सबसे पहले तो है कहाँ, जुलाना जींद के अंदर। हरियाणा के जींद जुलाना के गांव हथवाला में हरियाणा का पहला डिजिटल आंगनवाड़ी केंद्र बनाया जा रहा है। ननिहालों को पहले कदम पर ही हाईटेक एजुकेशन, किसको, ननिहालों को पहले कदम पर ही हाईटेक एजुकेशन का प्रयास किया जा रहा है। आंगनवाड़ी के अंदर में कंप्यूटर लैब भी स्थापित की जाएगी ताकि आंगनवाड़ी के अंदर में आने वाले ननिहाल की पढ़ाई शुरुआत से ही कंप्यूटर से की जाए। तो इसका उद्देश्य क्या है, शुरुआत से ही बच्चों को कंप्यूटरों से जोड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रॉयल बंगाल टाइगर हरियाणा के किस चिड़ियाघर से लाए गए, किस चिड़ियाघर में आए हैं? ठीक है, चिड़ियाघर की बात करें तो ये रोहतक के मिनी चिड़ियाघर के अंदर आए हैं। हरियाणा के अंदर चिड़ियाघर कितने हैं आप हमें कमेंट बॉक्स के अंदर रिप्लाई करोगे। ठीक है, हरियाणा के अंदर कितने चिड़ियाघर हैं, इसका दोस्तों राइट ऑप्शन हमारा बी रहेगा। इसकी हम थोड़ा डिटेल से देखें तो छत्तीसगढ़ के बिलासपुर से आया रॉयल बंगाल टाइगर। तो दोस्तों कहाँ से आया ये, छत्तीसगढ़ कर, छत्तीसगढ़ के बिलासपुर से। क्वेश्चन यहाँ से भी दोस्तों उठाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत शानदार और इंपॉर्टेंट है। रोहतक में शुरू की गई इको फ्रेंडली रैली किसके खिलाफ थी, किसके खिलाफ दोस्तों ये रैली जो है वो की गई थी। राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन बी रहेगा हमारा प्लास्टिक के, प्लास्टिक मुहिम के खिलाफ दोस्तों जो है ये हमारी इको फ्रेंडली रैली जो है शुरुआत की गई थी। इसके बारे में थोड़ा सा हम देखें तो प्रधानमंत्री मोदी 8 सितंबर को रोहतक में पहली इको फ्रेंडली की गई। माना जा रहा है कि इसके बाद से पीएम मोदी की हर रैली इसी इको फ्रेंडली मॉडल पर होगी। हरियाणा में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की जन आशीर्वाद यात्रा का 8 सितंबर को रोहतक में समापन हुआ। इसी मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विजय संकल्प रैली की गई। इस विजय संकल्प रैली के अंदर दोस्तों ये जो है इको फ्रेंडली रैली, जो प्लास्टिक के जो झंडे बनाए जाते हैं या प्लास्टिक का किसी भी प्रकार का जो रैली में जो चीज़ बनाई जाती है वो अब बंद की जाएगी और कपड़े की बनाई जाएगी। इस रैली का दोस्तों ये मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों रहेगा हमारा, हरियाणा राज्य में कितने प्रतिशत ऐसे किसान हैं जिनके पास 5 एकड़ से भी कृषि योग्य भूमि है, 5 एकड़ से कम कृषि योग्य भूमि है। राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन ए हमारा रहेगा 70% जो किसान है ऐसे है हरियाणा के अंदर जिनके पास जो है 5 एकड़ से भी कम कृषि योग्य भूमि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसकी थोड़ी डिटेल हम देखें तो अधिकतर किसान पारंपरिक फसलों की बिजाई करते आ रहे हैं, जबकि नकदी फसलों से किसान अधिक आय प्राप्त कर सकते हैं। राज्य सरकार का उद्देश्य इन छोटे किसानों को फसल विविधीकरण के लिए प्रेरित करना और उनका रुझान फल एवं सब्जियों के अलावा अन्य नकदी फसलों की तरफ करना है ताकि उनकी आमदनी बढ़ सके। वैसे दोस्तों सरकार की मंशा साफ है, ये जो नकदी फसल है, फल है, सब्जी है और है, तो इनकी तरफ किसानों को जो है ज़्यादा जागरूक करना और उनकी तरफ जो है बढ़ावा देना उस प्रकार की कृषि को, ठीक है। तो ये जितने भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं वो सारे के सारे आप कवर कर लें, वहां से ही एग्जाम में क्वेश्चन फंसेगा।
एचपी कंप्यूटर ऑन व्हील्स योजना कहाँ से किसके द्वारा शुरू की गई? दो क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, कहाँ से और किसके द्वारा शुरू की गई। राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन सी रहेगा हमारा, गुरुग्राम जिले से एचपी कंप्यूटर ऑन व्हील्स योजना जो है शुरू की गई थी। इसकी थोड़ी हम डिटेल अगर देखें तो हरियाणा के ग्रामीण क्षेत्र में ये दोस्तों योजना किससे संबंधित हो जाती है? ग्रामीण योजना से। सबसे पहला क्वेश्चन तो यही हो जाता है कि एचपी कंप्यूटर ऑन व्हील्स योजना किस क्षेत्र से संबंधित है, तो ये दोस्तों ग्रामीण क्षेत्र से संबंधित है। ग्रामीण क्षेत्र में कंप्यूटर की बुनियादी शिक्षा दिलवाने के लिए मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने आईटी उपकरणों से सुसज्जित एचपी कंप्यूटर ऑन व्हील्स नामक बस रवाना की की है। यह बस आईटी मनोबल मोबाइल लैब के जो है रूप में काम करेगी। किसके रूप में? आईटी मोबाइल लैब के रूप में। भारत स्काउट्स एंड गाइड्स के chief national commissioner doctor K K Khandlal ने बताया कि कंप्यूटर की बुनियादी शिक्षा ग्रामीण क्षेत्रों में दिलवाने के लिए यह बस सेवा शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों रहेगा हमारा, कृषि भूमि की मेडशपक के लिए फील्ड में कितने कर्मचारी लगाए गए हैं? किसके लिए? मेडशपक के लिए कितने कर्मचारी हरियाणा के अंदर लगाए गए हैं? राइट ऑप्शन दोस्तों ये रहेगा 6200 कर्मचारी कृषि भूमि की मेडशपक के लिए फील्ड के अंदर लगाए गए हैं। इसकी थोड़ी सी हम डिटेल अगर देखें तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने उपयुक्तों को मेरी फसल मेरे ब्यौरा पोर्टल पर प्रदेश की सौ फीसद भूमि का पंजीकरण सुनिश्चित करने के निर्देश दिए हैं। प्रत्येक एकड़ की मेडशपक करने के लिए विभिन्न विभागों को बासठ कर्मचारी, विभिन्न विभागों के मिला के बासठ कर्मचारी फील्ड के अंदर उतारे गए हैं। प्रशासनिक सचिवों और जिला उपायुक्तों के साथ बैठक में मुख्यमंत्री ने बताया कि मेरा पानी मेरी विरासत योजना के तहत दो लाख एकड़ के लक्ष्य में से अभी तक सतासी हजार एकड़ धान की जगह वैकल्पिक फसलों की बुआई की गई है। हर एक क्वेश्चन में दोस्तों वैकल्पिक फसल आपको देखने को मिलेगी और HSSC एग्जाम के अंदर करंट अफेयर से यहीं से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा। सीएम ने कहा कि किसानों को बाजरे की जगह दूसरी फसल बोने के लिए, लिए प्रेरित किया जाए, साथ ही बारिश के पानी की निकासी के लिए व्यापक प्रबंध किए जाएंगे। जो दूसरी वैकल्पिक फसलों हैं उनके ऊपर दोस्तों ज़्यादा फोकस जो है किया जा रहा है। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे शानदार करंट अफेयर के क्वेश्चन। वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें और करंट अफेयर से रिलेटेड ऐसी ही वीडियो अगर आपको और चाहिए तो एक कमेंट जरूर करके जाएं, ठीक है, ताकि हम आप उसी के हिसाब से करंट अफेयर की नई वीडियो लेके आएँ एक्सप्लेनेशन वाली, जिससे आपके सारे थॉट और सारे डाउट जो है वो क्लियर हो सकें। एग्जाम में उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाए तो भी हमारा गलत ना हो। तो मिलते हैं दोस्तों कल फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों नमस्कार, जय हरियाणा, जय भारत।